अरे भाई छोटे, क्या हुआ? बहुत परेशान दिख रहे हो। अरे हाँ भैया, मैं परेशान हूँ। यहाँ पे देखो ना, मैं मेरी प्रॉब्लम को बता देता हूँ आपको। प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे मेरे पास ढेर सारे फ़ोटोज़ पड़े, यहाँ पे देखिए इस फोल्डर में, और इसकी साइज़ लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं 351 एमबी हो चुकी है। मैं इन सभी फ़ोटो की साइज़ कम करना चाहता हूँ। अगर मैं किसी भी एक इंडिविजुअल फ़ोटो की साइज़ आपको दिखाऊँ, ये डीएसएलआर से खींचे हुए फ़ोटोज़ है, तो यहाँ पे देखो ये पाँच एम बी की लगभग है। तो मैं सभी इमेजेस की साइज़ यहाँ पे कम करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं प्रॉपर्टीज़ में भी मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे आप डिटेल्स में देखिए, यहाँ पे लगभग सिक्स थाउजेंड विड्थ इस पिक्सेल की है। तो मैं इन सभी को कम करना चाहता हूँ, इन सभी की साइज़ मैं कम करना चाहता हूँ। तो कोई सोल्यूशन है तो बताओ। इतनी सी बात, बहुत सिंपल है। एक काम कर, सभी फाइल को कंट्रोल ए से सिलेक्ट कर। अच्छा ठीक है, किया। अब राइट क्लिक कर, राइट क्लिक किया। अब राइट क्लिक करने के बाद रिसाइज पिक्चर ऑप्शन दिखाई दे रहा है, उस पर क्लिक कर दे। ओके, क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे डायलॉग बॉक्स जो आ रहा है उसमें तुम्हें जो साइज चाहिए इमेज की वो सिलेक्ट कर ले। तुम्हें स्मॉल, मीडियम, लार्ज या एकदम फ़ोन की साइज चाहिए छोटी तो वो भी ले सकता है तू, या कस्टम भी कर सकता है। और उसके बाद एग्जिस्टिंग इमेजेस को रिसाइज करना है तो ये वाला ऑप्शन चेक रख, resize the original picture. Okay, सब कुछ हो गया। अब रिसाइज बटन पे क्लिक कर दे। अभी ये देख प्रोसेसिंग हो रहा है और ये देख तेरे सारी की सारी फाइल यहाँ पे कॉम्प्रेस हो चुकी है। और अब इनकी साइज, फाइल साइज देख ले नीचे, ये देख, ओह ट्वेंटी फोर एम बी, क्या बात है, वाह फैंटेस्टिक। आपने तो मेरा काम आसान कर दिया। बहुत बहुत थैंक यू भाई, आपको बहुत बहुत थैंक यू. चल थैंक यू थैंक यू से काम नहीं चलेगा, नाश्ते का इंतजाम कर अपना, चेयर छोड़ चल, मुझे कुछ और पढ़ाने दे। ठीक है भाई। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपके पास ढेर सारी इमेजेस है और उनकी साइज बहुत ज़्यादा है और आपको एक साथ उनको कॉम्प्रेस करना है, साइज कम करनी सभी इमेजेस की, तो आप इजीली कर सकते हैं एक क्लिक की मदद से। अब ये राइट क्लिक में इमेज रिसाइजर टूल कहाँ से आया ये मैं आपको बताने वाला हूँ। साथ ही में मैं बताऊंगा कि भाई एक साथ सभी फाइल्स को आप रीनेम भी कैसे कर सकते हैं, और इसके लिए आपको कोई कोडिंग वगैरह लिखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, मतलब कुछ करना पड़ेगा तभी होगा, लेकिन ज़्यादा कुछ हेक्टिक वाली बात नहीं है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप जानने में इंटरेस्टेड हो ये कंप्यूटर ट्रिक्स या टिप्स जो भी है, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। तो दोस्तों, जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम ढेर सारी इमेजेस की साइज कम कर सकते एक साथ और हम रीनेम भी कर सकते हैं उन्हें, तो उसके लिए आपको करना क्या है, उसके लिए आपको सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट स्टोर को ओपन करना पड़ेगा, राइट। माइक्रोसॉफ्ट स्टोर के अंदर एक सॉफ्टवेयर है माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से जो बिल्कुल फ्री है, पहले मैं बता देता हूँ, उसका नाम है माइक्रोसॉफ्ट पावर टॉयज। तो यहाँ पे मैंने पावर टॉयज सर्च किया और यहाँ पे इंस्टॉल बटन पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे आप इस पावर टॉयज को इंस्टॉल और रन करोगे, आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन आएगी। इसमें ढेर सारे टास्क आपको मिलेंगे। फिलहाल जो टास्क मैं आपको बताने वाला वो है पावर रीनेम और इमेज रिसाइजर, साथ में टेक्स्ट एक्सट्रैक्टर भी बताऊंगा। तो यहाँ पे तीन टिप्स एक साथ मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इमेज रिसाइजर यहाँ पे देखते हैं। ये देखिए इमेज रिसाइजर एक ऑप्शन आपको मिल रहा है, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इसमें वो बता रहा है कि भाई इतने सारे साइज़ के इमेजेस आप रिसाइज कर सकते हैं, स्मॉल, मीडियम, लार्ज और फ़ोन, या फिर आप ऐड साइज़ करके मतलब कस्टम साइज़ भी ऐड कर सकते हैं, न्यू साइज़, और यहाँ पे एडिट करके आप साइज़ डिफाइन कर सकते हैं कि भाई कौन से साइज़ की इमेजेस आपको डिस्प्ले करनी है। याद रखिए इमेजेस का रिजोल्यूशन चेंज नहीं होगा, बस साइज चेंज होगी। अब बोलोगे रिजोल्यूशन चेंज होगा मतलब रिजोल्यूशन चेंज नहीं होगा मतलब साइज चेंज होगी, यानी कि वो इमेज अगर 69 रिजोल्यूशन में तो वैसे रहेगी, बस इस रेशियो में साइज़ कम हो जाएगी। मतलब 69 रिजोल्यूशन में मैं अगर उसको ये वाली साइज़ दे दूंगा तो उसकी 768 ये जो इसकी हाइट है वो बन जाएगी, उसका resolution as it is maintain रहेगा। ओके, तो ये आपको समझना है, यहाँ पे इमेज कोई भी साइज़ के रहने तो उसका जो रिजोल्यूशन है वैसे मेंटेन रहेगा, बस ये साइज़ में इमेजेस अलग अलग यहाँ पे कन्वर्ट होते जाएंगे। और यहाँ पे आप कस्टम साइज करके रख सकते हैं, अपनी साइज चाहिए तो यहाँ पे आप न्यू साइज डिफाइन भी कर सकते हैं जो साइज चाहिए। उसके अलावा अब यहाँ पे अपने साइज वगैरह सब कुछ सेट कर लिया। अब क्या करना है, आपने ये पावर टॉयज ऑलरेडी इंस्टॉल करके रखा है तो आपके पास जहाँ पे भी फोटोज़ पड़े ढेर सारे, उन सभी फोटोज़ को यहाँ पे उस फोल्डर में ओपन कर लेना है। उसके बाद सभी फोटो को कंट्रोल ए बटन प्रेस करके सिलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने इंट्रो में दिखाया था। उसके बाद आपने जो इमेजेस सेलेक्ट किया है यहाँ पे कहीं पे भी राइट क्लिक कर लो और उसके बाद रिसाइज पिक्चर्स नाम का ऑप्शन आपको दिखाई देगा अगर आपने पावर टॉयज इंस्टॉल किया है तो। अब यहाँ पे रिसाइज पिक्चर्स बटन यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको वो सब साइज़ दिखाई देगी। ये देखिए न्यू साइज़ नाम का यहाँ पे एक ऑप्शन भी आपको दिखाई दे रहा है, या फिर यहाँ से भी आप कस्टम कर सकते हैं। फिलहाल मैं चाहता हूँ ये 1080 में पिक्चर्स कन्वर्ट करूँ, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे सभी इमेजेस की साइज़ अभी हो रही है, टोटल स्टोरेज 351 MB हो रहा है, राइट। और अगर मैं इंडिविजुअल एक इमेज की साइज़ चेक करूँ, जैसे ये इमेज की मैं साइज़ यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाकर चेक करूँ तो ये इमेज की साइज़ आप देख सकते हैं ये 5 MB का है। और ये डिटेल्स में जाकर आप देखोगे तो ये आ, इसका डायमेंशन देख लो 6000 दिखाई दे रहा है, 6000 पिक्सल का है। तो इतनी बड़ी इमेज है ये, ये सारी की सारी डीएसएलआर कैमरे से ली गई इमेजेस है। तो मैं इन्हें कंट्रोल ए राइट क्लिक करूंगा, रिसाइज पिक्चर्स वाले डायलॉग बॉक्स में आ जाऊंगा। यहाँ पे मैं ये वाला या फिर 1920 वाला रिजोल्यूशन रखूंगा, यानी 1080 पिक्सल वाला रिजोल्यूशन। उसके बाद यहाँ पे आप कुछ ऑप्शन सेट कर सकते हैं, जैसे कि आपको ignore the orientation of pictures, picture को ओरिएंटेशन इग्नोर करना है, राइट, मतलब जो ओरिएंटेशन है वैसे रहने देना है, हॉरिजॉन्टल है, वर्टिकल है, जो भी रहने देना है वैसे इग्नोर कर देना है। उसका मतलब रेजोल्यूशन चेंज नहीं होगा, कुछ नहीं होगा। Resize the original pictures, don't create the copies, ये वाला ऑप्शन मैंने चेक रखा क्योंकि मैं इसी इमेजेस को रिसाइज करना चाहता हूँ। अगर आप ओरिजिनल इमेजेस को रिसाइज नहीं करना चाहते तो ये वाला आ, क्लिक मत रखो, ये इसकी डुप्लीकेट यहाँ पे बनेगी, लेकिन यहाँ पे फिर डबल डबल इमेजेस बनेगी, ये ओरिजिनल साइज़ की रहेगी, फिर एक छोटी साइज़ की भी बनेगी। तो इससे अच्छा मैं इन्हीं को रिप्लेस करता हूँ क्योंकि इसका एक कॉपी मैंने ऑलरेडी सेव करके रखा है। और यहाँ पे उसके बाद रिसाइज बटन पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
जैसे मैं रिसाइज करूँगा यहाँ पे दो तीन सेकेंड्स लेगा ये पावर टॉयज और दो तीन सेकेंड्स के अंदर सारी इमेजेस रिसाइज हो चुकी है। अब यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं 24 four M B right 24 four MB में ये पूरा का पूरा यहाँ पे कन्वर्ट हो चुका है। अब यहाँ पे जाकर राइट क्लिक करो, कोई भी इमेज ये वाला ही देख लेते हैं, राइट क्लिक करो, प्रॉपर्टीज़ कर लो और यहाँ पे इसकी साइज़ देखो पाँच एम बी आ रही थी, अभी तीन सौ तीस के बी में हो चुका है। और डिटेल्स में जाकर यहाँ पे चेक कर लो कि भाई ये प्रॉपर वही साइज़ का बना है कि नहीं, वन ज़ीरो एट ज़ीरो, राइट। तो ये है इमेज रिसाइजर, ईजी है, एक साथ ढेर सारी इमेज को रिसाइज करना। अब बढ़ते हैं हमारे सेकंड टिप्स की ओर, जिसकी मदद से हम ढेर सारी फाइल्स का नाम एक साथ चेंज कर सकते हैं। कैसे, आइए यहाँ पे देखिए एक्सेल फाइल्स नाम का एक फोल्डर मैंने रखा है जहाँ पे ढेर सारी फाइल्स है, राइट। और सभी फाइल्स का जो स्टार्टिंग है आपको दिखाई दे रहा है लर्न मोर से है। तो लर्न मोर की जगह मैं कुछ और नाम ऐड करना चाहता हूँ यहाँ पे इनिशियल्स में, तो मैं क्या करूँगा, इन सभी फाइल को कंट्रोल ए से सेलेक्ट करूँगा, right click, same procedure, right click और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल रहा है पावर रीनेम। अब ये पावर रीनेम ऑप्शन तभी मिलेगा जब आप ये पावर टॉयज इंस्टॉल करोगे, क्योंकि ये पावर टॉयज के अंदर यहाँ पे आपको पावर रीनेम नाम का भी ऑप्शन मिल रहा है, ये देखिए, राइट। तो यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग वैसे करने की जरूरत नहीं इसमें, लेकिन यहाँ पे आकर राइट क्लिक करो और पावर रीनेम पे क्लिक करो सभी फाइल को सिलेक्ट करके। उसके बाद आपके सामने ये डायलॉग बॉक्स आएगा जिसमें आपको सर्च फॉर दिखाई दे रहा है, रिप्लेस विद दिखाई दे रहा है और सभी फाइल्स का नाम यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। तो मैं चाहता हूँ सर्च फॉर लर्न मोर, तो मैं एग्जैक्टली वही टाइप करूँगा, search for learn more search करूँगा और उसकी जगह रिप्लेस विथ, ये देखिए रिप्लेस विथ में मैं लिखूंगा कोर्स पे। So this our new brand जो जल्दी ही चालू हो रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा इसकी वेबसाइट का आपको। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है लर्न मोर वन की जगह यहाँ पे आ रहा है कोर्स पे वन, राइट। तो आप इस तरह से नाम चेंज कर सकते हैं फटाफट। और आप ये कैपिटल में चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, कैपिटल में आ जाएगा, स्मॉल में चाहते हो तो स्मॉल में, जैसे आप चाहते हो। सपोज ये कैपिटल में मैं चाहता हूँ तो कैपिटल में पूरा का पूरा आ जाएगा, नहीं मैं स्मॉल में चाहता हूँ, मैं इस तरह से चाहता हूँ, जिस तरह से आप चाहते हो उस तरह से आप यहाँ पे रख सकते हैं। चलो मैं कैपिटल में रख देता हूँ और अप्लाई बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं अप्लाई करूँगा यहाँ पे विद इन अ सेकेंड्स पीछे आप देख सकते हैं सारी की सारी फाइल का नाम यहाँ पे चेंज हो गया है दोस्तों। भाई ये बल्क रीनेमर आपको कैसे मिला? पावर टॉयज के अंदर से मिला। और तीसरा, तीसरा भी इंटरेस्टिंग है। अब तीसरा जैसे कि यहाँ पे एक इमेज मैं आपको दिखाता हूँ, ये इमेज आपको दिखाई दे रही है और ये है हमारा इंस्टाग्राम का आईडी, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, फॉलो कीजिए, इंस्टाग्राम पे आइए, वहाँ पे भी आपको नए टिप्स, नए शॉर्ट वीडियोस सीखने मिलेंगे, रील्स बेसिकली सीखने मिलेंगे, तो चेकआउट कीजिए, इंस्टाग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब यहाँ पे बेसिकली ये जो टेक्स्ट है ना इमेज के ऊपर का, ये मुझे एक्सट्रैक्ट करना है, तो मैं कैसे करूँगा? तो मैं Windows shift T button press करूँगा। Windows shift T button press करने के बाद प्लस साइन आ रहा है, मैं इसे ऐसा ड्रैग करूँगा ओके, और उसके बाद कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है मतलब कुछ करना है। नोटपैड में जाइए और यहाँ पे पेस्ट कीजिए, ये टेक्स्ट देखिए आ गया, join Satish sir on Instagram, text extract हो चुका है। और ये विंडोज शिफ्ट टी, ये भी पावर ट्वाइज से आया है दोस्तों, पावर ट्वाइज ये रहा, पावर ट्वाइज के अंदर टेक्स्ट एक्सट्रैक्टर। इसकी शॉर्टकट कीज आप बदलना चाहते हो तो बदल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे दिया है। तो ये है पावर ट्वाइज का कमाल दोस्तों। ये तीन टिप्स मैंने आपके साथ शेयर की, text extractor, image resizer, image की साइज कैसे चेंज करना है और बल्क रीनेमर। और मेरी टीचिंग स्टाइल आपको पसंद है, एक रिक्वेस्ट करूंगा डिस्क्रिप्शन में ये मेरे वेबसाइट की लिंक है, जहां पे ढेर सारे कंप्यूटर कोर्सेज आईएसओ Certificate आपको सीखने मिलेंगे। घर बैठे बैठे कंप्यूटर में मास्टर बनने के लिए मैंने कोर्सेज डिज़ाइन किए, तो ज़रूर चेकआउट कीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी मेरी वेबसाइट की। और बस इस वीडियो को लाइक कर देना, अच्छा लगा है तो लाइक करो, मेहनत लगी है बनाने के लिए, लाइक शेयर और कमेंट करो, सब्सक्राइब करो चैनल पे नए मेहमान हो। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, बाय बाय।